नमस्कार और आप देखना सुरू कर चुके हैं पास्कुलंड.com तो चलिए सुरू करते हैं और हम लोग लेते हैं आज का अपना प्रश्ण तो हमारा आज का प्रश्ण ये है कि क्या भारती ये वाई उशेना ने अपने ही हेलिकॉप्टर को मार गिराया तो देखिए हमको और आपको सबको भी पता है कि 26 फरवरी का वो दिन था जब भारत ने पाकिस्तान पर एयर स्ट्राइक किया था इसके जबाभी हमले में कि जब पाकिस्तानियों ने हमारे CRPF के काफिले को उड़ाया था जिसमें हमारे बहुत सारे जवान सहीद हो गये थे और उस समय दो घटनाएं हमारे सामने थी पहली घटना तो ये थी कि हमें सबको याद है कि 26 फरवरी को भारती वायुसेना ने घुस्पैट करके पाकिस्तान के अंदर जाके बाला कोट में वहाँ पे बम गिराये थे और बहुत सारे आतंकी मारे गये थे उसमें लेकिन एक और घटना थी जो अगले दिन हुआ था यानि कि 27 फरवरी के दिन 27 फरवरी के दिन आपको हमको और हम बहुत सारे लोगों को एक चीज़ तो याद है जिस दिन अभिनंदन जी ने पाकिस्तान के F-16 को मार की राय था और फिर वो पाकिस्तान द्वारा पकड़े गये थे लेकिन एक दूसरी घटना भी थी उस समय जो आपको हमको साइद इस समय नहीं आ दे और हम सभी लोग भूल चुके हैं वो घटना ये थी कि उसी दिन भारती वायूसेना का एक हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया था और उसमें लखबख 6 वायूसेनिक जो हैं मारे गए थे और वो घटना जोती हम सब के बिल्कुल सोच के परे थी कि ऐसा क्या हो गया, बहुत सारे हमें से लोग और बहुत सारी मीडिया वाले लोग, ये कहने लग गये थे कि साइध पाकिस्तान ने ही इनको मार गिराया है, लेकिन पाकिस्तान ने उस दिन एकदम क्लियर कर दिया था कि उसका इसमें कोई हाथ नहीं है तो जैसा कि होता है हमेशा Air Force ने फिर अपनी Court of Inquiry बिठाई और जब Court of Inquiry बिठाई तो उसमें ये बात पता लगी कि हमने अपने ही हेलिकॉप्टर को खुद ही अपने मिसाइल से मार गिराया अब सोचिए कितनी बड़ी गलती है तो हुआ कुछ यूँ था कि जो हमारे उसमें Commanding Officer थे उसमें Group Captain जो थे उसके इंचार्ज जो थे तो जब उन्होंने जब देखा कि कोई हेलिकॉप्टर जा रहा है तो उनको ये लगा कि हो सकता है ये कोई Unmanned वहिकिल हो Unmanned वहिकिल का मतलब ये होता है कि एक ऐसा Robot या एक ऐसा Plane जिसको कोई इनसान नहीं चला रहा हो उनको ये लगा कि सायर पाकिस्तानियों की तरफ से ऐसा कुछ आया हो जब की एक और बात आपको बताना चाहूंगा कि हमारी जो intelligence और जो हमारी satellite के लोग हैं उन्होंने ये बात बिल्कुल confirm कर दिया था कि ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी उन्होंने सब कुछ अपने उपर लेते हुए एक जो है missile छोड़ दी और जिसके वज़े से क्या हुआ हेलिकॉप्टर को जाके लगा और वो crash हो गया तो ये घटना तो हो गई लेकिन उस घटना में लगबग हमारे 6 लोग मारे गय थे और उसका खुलासा भी recently जो है हमारे जो इंडियन एर फोर्स के चीफ है राके सिंग भदोरिया उन्होंने अभी एक recently प्रेस कॉन्फरेंस में ये बात कबूला कि जो उस समय बढ़गाम में MI-17 हेलिकॉप्टर जो crash हुआ था वो बिल्कुल उसमें हमारी ही गलती थी और ये बात port of inquiry में ये बात पता लगी है जिसका result तो है कुल मिला के 6 महीने के बाद आया है तो ये एक तरीके से इंडियन एर फोर्स का हम लोग दूसरा side भी हम कह सकते हैं ये हमारी एक तरह से failure थी कि हमने अपने ही helicopter को मारी रहा अब देखिए अब जिन लोगों के ये गलती हुई है उनके लिए दो तरीके की सजा हो सकती है पहली सजा तो ये है कि हो सकता है उनको जो है service से टर्मिनेट कर दिया जाये दूसरी सजाई यह हो सकती है कि हो सकता है उन्हें कोर्ट द्वारा कुछ दिन के लिए जेल में या फिर ऐसी कुछ सजाई हो सकती है जो कि military court decide करेगा और एक trial चलेगा जिसके बाद ये बात पता लगेगी कि उन लोगों को क्या सजा क्या मिलने वाली है तो अगर आप ये वीडियो जो है facebook पर देख रहे हैं तो like कीजिए अगर आप ये वीडियो youtube पर देख रहे हैं तो subscribe कीजिए और bell वाली घंटी दवाना बिल्कुल मत भूलेगा और ऐसे ही और प्रश्ण और उत्तर पाने के लिए आप प्ले स्टोर से पास कोलन एप को डाउनलोड जरूर करिए जिसका लिंक की हाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है धन्यवाद